सर्दी जुकाम का होना बहुत ही आम बात है, लेकिन इस बदलते मौसम में sukhi khansi हम सभी के लिए परेशानी का सबब बन जाता है। तो इस वीडियो में जानते हैं कि sukhi khansi को ठीक करने के लिए ऐसे बहुत सारे घरेलू नुस्खे हैं जिससे आप आसानी से बिना दवाई के इससे छुटकारा पा सकते हैं। sukhi khansi को ठीक करने के लिए आपको सिर्फ चाहिए तीन चीज़, शहद, अदरक और मुलेठी। ये सभी चीज़ें हर रसोई में बड़ी आसानी से मिल जाती है। इन सभी चीज़ों में हीलिंग प्रॉपर्टी मौजूद होने से आपकी खांसी ठीक करने के साथ ये इम्यूनिटी को बूस्ट करने में भी मदद करती है। sukhi khansi को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले एक चम्मच शहद में ज़रा सा अदरक का रस मिलाकर पी लेना है। इसके बाद अपने मुंह में मुलेठी की छोटी सी डंडी रख लीजिए। ऐसा करने से आपका गला नहीं सूखेगा। मुलेठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का काम करती है। इसके अलावा आप दो चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर जरूर पिएं। रोजाना इस नुस्खे को अपनाने से sukhi khansi में बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो अगर आप गांव में रहते हैं तो आपने पीपल का पेड़ तो ज़रूर देखा होगा। पीपल की गांठ को पीसकर उसमें एक चम्मच शहद अगर मिलाकर पी लिया जाए तो इससे कुछ ही दिनों में sukhi khansi हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। तो वही एक अनोखा तरीका जिसको जो है हर कोई इस्तेमाल कर सकता है वो है अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें चुटकी भर नमक मिला लेना है और दाढ़ के नीचे दबा लेना है। उसका रस धीरे-धीरे मुंह में अंदर जाने दीजिए। पाँच मिनट तक उसे मुंह में रखना है और उसे फिर कुल्ला कर लेना है। बहुत ही कारगर उपाय है और इससे जो है आप अपनी sukhi khansi से बहुत जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। तो मुलेठी के चाय पीने से भी sukhi khansi में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए दो बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में उबलता हुआ पानी डालें। दस पंद्रह मिनट तक भाप लगने दें। दिन में इसे दो बार पीने से आपकी sukhi khansi झटपट गायब हो जाएगी। तो आपको ये नुस्खे कैसे लगे और आप इनमें से किसी भी एक नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी sukhi khansi को दूर करने के लिए।